कूदे जो पीएससी मा होगे बाबा। दिन रात पढ़ना है मचाबो धमाल। काबर ले थसरे टेंशन, अरे काबर ले थसरे टेंशन, जब अफसर बन के तय करबे धमाल।
ये कैसे होगा सर?
हेलो स्टूडेंट्स, प्लांट्स का जो हमारा टॉपिक था वो कंप्लीट हो चुका था। आज हम एक नया टॉपिक एनिमल्स स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आपका जो एग्जाम है वहां से भी एनिमल्स से बहुत सारे सवाल बनते हैं। कुछ एनिमल्स ऐसे हैं जहां से डायरेक्टली आपका सवाल उठा लिया जाता है। पर अगर हम अभी की बात करें, अभी का जो एग्जाम पैटर्न है वो डायरेक्टली ना उठाकर आपसे इनडायरेक्टली क्वेश्चन करता है, आपसे घुमा फिरा कर सवाल करता है, तो बिल्कुल हम वैसा ही करते चलेंगे। सबसे पहले हम समझेंगे एनिमल्स के बारे में। एनिमल्स में जितने भी आपके सवाल बनेंगे वो सभी टॉपिक्स को हम समझेंगे, देन हम आगे बढ़ेंगे। उससे पहले कुछ आपके लिए इम्पोर्टेंट फैक्ट्स है उसे भी समझेंगे, क्योंकि आपका जो एग्जामिनर है यहाँ से भी सवाल डायरेक्टली उठा लेता है। हम बात करें तो 1969 में आपके व्हिटेकर द्वारा पांच जगत वर्गीकरण किया गया है। इसी जगत को हम समझेंगे, क्योंकि ये भी एकदम फैक्ट है, यहाँ से डायरेक्टली आपके सवाल बनते हैं। तो सबसे पहले हम समझेंगे मोनेरा जगत। ये क्या होता है? इसमें आपके जितने भी बैक्टीरिया होते हैं उन सभी का क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। कुछ की पॉइंट से हम समझने का प्रयास करेंगे। अगर हम बात करें मोनेरा, चूंकि आपके व्हिटेकर साहब ने क्या किया है, इसे पांच जगत वर्गीकरण में बांटा है, तो एक एक करके हम समझेंगे। सबसे पहले हम बात करेंगे मोनेरा, जिसमें हम क्या करते हैं, जिसमें हम जीवाणुओं का अध्ययन करते हैं, हम लोग बैक्टीरिया का क्या करते हैं, स्टडी करते हैं। अगर हम बात करें तो इस जगत के जो जीव होते हैं वो बहुत ही सूक्ष्मतम और सरल होते हैं। माना जाता है कि ये क्या थे, हमारे धरती के प्रारंभिक जीवों में से एक थे।
मोनेरा जगत के जीव उन सभी स्थानों पे पाए जाते हैं। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर अभी किसकी बात हो रही है? मोनेरा जगत। जंतु टॉपिक पढ़ने से पहले, एनिमल्स में बढ़ने से पहले हम क्या करेंगे, पहले ये पांच जो वर्गीकरण है जिसमें जीवों को बांटा गया है वो हम समझेंगे। तो ध्यान दीजिएगा, मोनेरा जगत के उन सभी स्थानों में पाए जाते हैं जहां जीवन की थोड़ी सी भी संभावना होगी। मोनेरा जगत के जो भी जीव होते हैं ना, वो कह सकते हैं इतने ज्यादा सरवाइव करने में अलर्ट होते हैं कि अगर उन्हें थोड़ा सा भी लगे कि हाँ यहाँ जीवन की संभावना है, तो वो जीव क्या होते हैं, वहां पर पनपने लगते हैं। बात करते हैं उदाहरण की, चाहे वो मिट्टी हो, अगर मिट्टी में उन्हें क्या दिखेगी, जीवन की थोड़ी संभावना दिखेगी, तो वो मिट्टी में भी जन्म ले लेंगे। चाहे वो जल हो, चाहे वो वायु हो, यहाँ तक कि गर्म जल के झरने भी होते हैं ना, अगर वो 80 डिग्री सेल्सियस तक का हो तो वहां पर भी क्या होते हैं, ये बैक्टीरिया दिखाई देते हैं। साथ ही हिमखंडों की तली में भी ये हमें दिखाई देते हैं। तो मान सकते हैं कि मोनेरा जो जगत के जीव होते हैं वो किसी भी परिस्थिति में क्या कर सकते हैं, सरवाइव कर लेते हैं, अगर वहां पर जीवन की थोड़ी भी संभावना हो। तो क्लियर हुआ, ये हमारा था पहला जगत जिसे हमने क्या कहा, मोनेरा जगत। इसमें किसका स्टडी किया जाता है, तो ध्यान दीजिएगा, इसमें जीवाणुओं का अध्ययन किया जाता है, इसमें बैक्टीरियो का क्या किया जाता है, स्टडी किया जाता है। आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं प्रोटिस्टा। नेक्स्ट जो आता है उसे हम क्या कहते हैं, प्रोटिस्टा जगत कहते हैं। चूंकि पांच जगत वर्गीकरण का ये दूसरा जगत है जिसे हम कहते हैं प्रोटिस्टा जगत। क्या होता है इसमें, तो याद रखिएगा कि प्रोटिस्टा जगत की अगर हम बात करें तो इसमें जल में रहने वाले आपके एक कोशिकी और सुकेंद्रकी जो सूक्ष्म जीव होंगे वो सभी किसमें आएंगे, आपके प्रोटिस्टा जगत में आएंगे। इससे पहले हमने क्या पढ़ा, मोनेरा जगत पढ़ा। मोनेरा जगत में हमने देखा कि इसमें जितने भी आपके जीवाणु हैं, अगर जीवन की थोड़ी बहुत भी कहीं पर भी संभावना मिलती है तो वो ये क्या होते हैं, यहाँ पर दिखाई देते हैं। तो ये हो गया आपका मोनेरा। दूसरा हमने क्या देखा, अभी हम देख रहे हैं किसको, प्रोटिस्टा। तो जो प्रोटिस्टा जगत है उसमें क्या होता है, जल में रहने वाले जीव सामान्यतः दिखाई देते हैं, जो क्या होते हैं, एक कोश-, कोशिकी होते हैं और बहुत ही सूक्ष्म होते हैं। तो इन सब चीजों को आपको ध्यान रखना है। ये तरह-तरह के जीवन वर्गों को क्या करते हैं, प्रदर्शित करते हैं। साथ ही अगर हम इसके एग्जाम्पल की बात करें तो अमीबा, पैरामीशियम, डायटम, ये सभी क्या है, एक कोशिकी कह सकते हैं जीव है। साथ ही शैवाल और जंतु जो एक कोशिकी होंगे, जिनमें एक कोशिका पाई जाती है, उसे हम क्या कहते हैं, एक कोशिकी कहते हैं। तो ये सभी किसके अंतर्गत आएंगे, ये सभी प्रोटिस्टा जगत के अंतर्गत आएंगे। क्लियर हुआ? फिर से रिपीट करते हैं, हमने क्या पढ़ा, हमने सबसे पहले मोनेरा जगत देखा। मोनेरा जगत में हमने पढ़ा कि मोनेरा जगत के अंतर्गत जीवाणुओं का अध्ययन किया जाता है, अर्थात हम बैक्टीरिया का स्टडी करते हैं।
साथ ही इसके अंतर्गत, किसके अंतर्गत? मोनेरा जगत के अंतर्गत वे सभी जीव आएंगे जो क्या करेंगे, जिन्हें हल्का सा भी जीवन का क्या मिलेगा, संभावना मिलेगा, तो वो क्या होंगे, सरवाइव कर लेंगे। तो ये है मोनेरा जगत की विशेषता। अगर हम दूसरे जगत की बात करें जिसे हम प्रोटिस्टा कहते हैं, प्रोटिस्टा के अंतर्गत आपके एक कोशिकी जीव आएंगे जो क्या होंगे, सूक्ष्म होंगे। साथ ही अगर इसके एग्जाम्पल की बात की जाए तो इसके एग्जाम्पल अमीबा, पैरामीशियम, डायटम और एक कोशिकी शैवाल या जंतु आपके शामिल होंगे। ये सभी क्या हैं आपके एग्जाम्पल हैं। अगर हम बात करें युगनीला, आपका पैरामीशियम, ये सभी डायटम, अमीबा, ये सब क्या है आपके प्रोटिस्टा जगत के जीव हैं या एग्जाम्पल हैं। अगला जो जगत है वो हमारा कवक का है। इसमें क्या है, कवक मीन्स आपके फंगस की बात हो रही है। समझेंगे कि कवक जगत के अंतर्गत एक या बहुकेंद्रकी जीव आते हैं। ध्यान दीजिएगा, अब यहाँ पर थोड़ा पैटर्न क्या हो गया, चेंज हो गया। दूसरी चीज, इस प्रकार के जो जीव होते हैं ना, वो अपना भोजन किससे प्राप्त करते हैं, तो सड़े गड़े, जो आपके सड़े गले मृत कार्बनिक पदार्थ होते हैं ना, उनसे ये क्या करते हैं, अपना भोजन प्राप्त करते हैं। साथ ही कवक जो होते हैं वो विश्वव्यापी होते हैं और ये वायु, जल, मिट्टी तथा जंतु एवं पादपों पर भी पाए जाते हैं। मीन्स ये कहीं पर भी हमको देखने को मिल जाते हैं, किंतु ये क्या करते हैं, सड़े गले मृत पदार्थों से अपना भोजन ग्रहण करते हैं और वहां पर ही पनपते हैं। इसके जस्ट पहले हमने क्या पढ़ा था, इसके जस्ट पहले हम प्रोटिस्टा और मोनेरा देख रहे थे, दोनों को हम समझे थे। तीसरा जो जगत है आपका कवक है, नाम से ही स्पष्ट हो रहा है कि इसमें किसका स्टडी किया जा रहा है, कवकों का अध्ययन किया जा रहा है। ये जीव नम तथा गर्म स्थानों में सरलता से क्या होते हैं, पाए जाते हैं। ये आप कह सकते हो, आप जितने भी ये सड़े गले मृत पदार्थ देखेंगे ना, वहां पर ये सभी आपको देखने को मिल जाएंगे। तो ये सब क्या है, इसका एग्जाम्पल है। चलिए फोर्थ जो है आपका वो है पादप जगत। पादप जगत यहाँ पर भी नाम से क्लियर हो रहे हैं। पादप जगत यानी जहां पर हम जितने भी प्लांट्स होते हैं, हम क्या करते हैं, इसके पहले जो हम टॉपिक पढ़ रहे थे प्लांट्स के बारे में, वो क्या है आपके पादप जगत का ही एक भाग है। तो हम पादप जगत में क्या करते हैं, हम प्लांट्स का स्टडी करते हैं। क्योंकि पादप का मतलब ही क्या होता है, पौधा, और पौधे को ही हम इंग्लिश में क्या कहते हैं, प्लांट्स कहते हैं। तो इसमें हम क्या करते हैं, प्लांट्स किंगडम। ये जगत का मतलब क्या होता है, किंगडम। तो इसमें जितने भी प्लांट्स होंगे उन सभी का हम स्टडी करेंगे। आगे बढ़ेंगे, जंतु जगत। आप जितने भी एनिमल्स, अभी आप एनिमल्स वगैरह के बारे में पढ़ेंगे ना, ये जितने भी एनिमल्स हैं ये सभी क्या होंगे, जंतु जगत में आएंगे। इवन हम भी क्या होते हैं, जंतु जगत के अंतर्गत आते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम एनिमल्स। चूंकि आपके एनिमल्स से डायरेक्ट सवाल बनते हैं, तो पहला हमारा जो एनिमल है वो है एलिफेंट। अब एलिफेंट से कैसा सवाल बनता है, तो आपके एनसीईआरटी में, जो कि CTET में स्पष्ट रूप से एनसीईआरटी का क्या दिया गया है, सिलेबस दिया गया है।
अब क्या करता है जो आपका एग्जामिनर है वो एनसीईआरटी से ही घुमा फिरा कर इर्द गिर्द जो सवाल बन सकते हैं वो करता है, डायरेक्टली ना पूछ कर वो क्या कर रहे हैं, इनडायरेक्टली पूछ रहे हैं। अगर उसका थोड़ा सा भी किसी चीज से कनेक्शन बन रहा है तो एग्जैक्टली वो क्या कर रहे हैं, आपसे सवाल कर रहे हैं। तो बिल्कुल हमें ऐसे ही ब्रॉड होकर पढ़ना है। चलिए बात करें हम एलिफेंट की, तो आप सभी जानते हैं कि ये क्या है, एक बड़ा जीव है, ठीक। इसके बारे में अगर हम बात करें जो आपके एनसीईआरटी बुक में दिया गया है, ध्यान दीजिएगा, आपका जो सवाल बनता है यहीं से बनेगा आपका सवाल। सबसे बूढ़ी हथनी हाथियों के बीच की नेता होती है। अगर हम लीडर की बात करें तो जो सदस्य होते हैं उसमें जो आपकी बूढ़ी हाथी होती है जिसे हम हथनी कहते हैं, तो वो जो महिला होती है, चूंकि अगर घर में भी जिस तरह महिला क्या होती है, हेड होती है, एग्जैक्टली वैसे ही हाथियों का जो समूह होता है उसमें जो सबसे बुजुर्ग हथनी होती है वो क्या होती है, उस ग्रुप की लीडर होती है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है क्योंकि स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आपका आता है तो आप लोगों का सवाल ऐसे ही घुमाता है, हथनी ना बोलकर वो हाथी कर देगा तो हल्की सी भी लापरवाही आपका एक नंबर गवा सकती है। तो ध्यान रखना है कि सबसे बूढ़ी हथनी हाथियों के बीच की नेता होती है। साथ ही ये क्या करती है, 100 किलो से भी अधिक पेड़ व झाड़ियों को खा सकते हैं। सवाल डायरेक्ट स्टेटमेंट में इस तरह का उतार देता है, कभी-कभी 200 किलोग्राम दे देता है, कभी-कभी आपका 2000 दे देता है और कभी-कभी आपका 100 दे देता है। तो चूंकि आपको आंसर पता होगा कि 100 किलोग्राम होगा तो आप लोग इजिली क्या कर लेंगे, आंसर निकाल लेंगे। अगला जो पॉइंट्स की हम बात करें तो अगला पॉइंट क्या है, ये अपने शरीर को ठंडा रखने के लिए क्या करती है, अनुकूलन क्षमता रखती है। यही कारण है कि ये दिन भर कीचड़ में, दिन भर आप देखेंगे हाथी जो रहती है कीचड़ में डूबी रहती है ताकि उसका स्किन क्या रहे, ठंडा रहे, वो गर्मी बर्दाश्त, धूप ज्यादा बर्दाश्त नहीं कर पाती है। कम सोते हैं ये जो हाथी होते हैं वो बहुत कम सोते हैं। आप इसी में एक जानवर पढ़ेंगे स्लॉथ के बारे में, वो दुनिया का सबसे सुस्त जानवर होता है। हाथी यहाँ पर कम सोता है लेकिन वो 17 घंटे सोता है। स्लॉथ जो भालू की तरह दिखता है वो हम लोग आगे पढ़ेंगे। अभी हम हाथी को समझते हैं। अगर हाथी की हम बात करें तो आपको याद रखना है कि हाथी जो होता है वो 24 घंटे में कितना सोता है, मात्र 2 से 4 घंटे ही वो सोता है। तो मतलब ये बहुत ही कम आराम करते हैं। हाथी 14 से 15 साल की आयु तक ही झुंड में रहते हैं। अगर कोई हाथी 15 साल से अधिक का हो गया तो झुंड क्या छोड़ देगा, वो झुंड छोड़ देगा। तो यही है इस हाथियों की विशेषता या हाथी समुदाय की विशेषता। कुछ और भी पॉइंट्स हैं जिनको आपको ध्यान रखना है।
कि एक झुंड में 10 से 12 हाथी व बच्चे एक झुंड में रहते हैं। अगर हम झुंड की बात करें, देखिए हम अपनी फैमिली से कंपेयर कर सकते हैं कि हमारी जो फैमिली होती है उसमें कोई निश्चित ऐसा तो कुछ होता नहीं, बाउंडेशन या कह सकते हैं, पर इनमें नियम होता है कि आपको इस एज के बाद क्या होगा, छोड़ना पड़ेगा। हम लोग को लगता है ना कि ये दुनिया भर के नियम कानून समाज सिर्फ हमारे यहाँ होते हैं, हमारे मनुष्यों में होता है, बिल्कुल गलत बात है। आप पक्षियों में भी देखोगे उनमें भी एक बिरादरी होती है, अगर वो कोई नियम तोड़ते हैं तो उन्हें क्या कर दिया जाता है, उस बिरादरी से बाहर कर दिया जाता है। उसी प्रकार एनिमल्स में भी होते हैं, जितने भी आप जीव देखते हैं ना उनमें भी एक क्या होता है, एक कह सकते हैं मर्यादा होता है, एक बिरादरी होती है, एक समाज होता है। अगर उनमें से कोई भी एक सदस्य उस मर्यादा का उल्लंघन करता है या उस नियम को तोड़ता है तो उसे उस बिरादरी से और उनके समाज से बाहर कर दिया जाता है। आप हर जीव को नोटिस करिएगा तो इनका भी एक क्या होता है, समुदाय होता है। तो अगर हम बात करें इनके झुंड की, तो एक झुंड में क्या होता है, 10 से 12 हाथी व बच्चे रहते हैं। क्योंकि अगर वो 14 से 15 साल के हो गए तो उन्हें झुंड छोड़ना पड़ता है। तो सबसे बुजुर्ग हथनी क्या होती है, इनकी मालकिन होती है या कह सकते हैं सदस्यों की हेड होती है। तो ये चीज क्लियर हुआ। अब यहाँ पास लिखा है कि 3 महीने के हाथी के बच्चे का वजन 200 किलोग्राम होता है। यहीं पर सारे बच्चे कंफ्यूज होते हैं। अगर आपसे पूछे कि हाथी दिन में कितना पत्तियां खाता है तो याद रखना है आपको एक सौ किलोग्राम क्या करता है, वो पत्तियां खा लेता है, पत्तियां और टहनियां। लेकिन अगर आपसे पूछे 3 महीने का हाथी, या आप कह सकते हैं 3 महीने के हाथी का बच्चा जो होता है तो उसका वजन कितना होता है, तो याद रखना है आपको 200 किलोग्राम वजन होता है। अगर वजन पूछे 3 महीने का तो आपको याद रखना है कि ये कितना होगा, 200 किलोग्राम होगा। और कितना किलो खाती है एक कह सकते हैं एडल्ट, तो वो 100 किलोग्राम खा लेती है। और वजन, ये सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, ये जो स्टेटमेंट दिया है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। यहीं से आपके सवाल आप प्रीवियस ईयर उठाएंगे, टॉपिक कंप्लीट होने के बाद हम प्रीवियस, प्रीवियस ईयर भी लगाएंगे। तो यहाँ पास क्या लिखा है, 3 महीने की हाथी का जो बच्चे का वजन होता है वो 200 किलोग्राम होता है। तो 200 किलोग्राम और 100 किलोग्राम में कंफ्यूज नहीं होना है। 100 किलोग्राम वो डेली क्या करती है, खाती है, आपका क्या पत्ती और टहनिया, और वजन पूछे तो 200 किलोग्राम। यह स्थल के सबसे बड़े स्तनधारी हैं। याद रखिएगा ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आप सभी जानते होंगे कि पूरे स्तनधारी में हाथी जो है वो सबसे क्या है, सबसे बड़ी स्तनधारी जीव है। साथ ही इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है, इससे इनके शरीर को ठंडक मिलती है क्योंकि ये गर्मी बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। आगे बढ़ेंगे।
अब आपका सवाल बना, देखिए सवाल कुछ ऐसे ही बनेंगे। अभी हमने क्या किया, हाथी के बारे में समझा। अब तुरंत हम क्या करेंगे, सवाल लगाएंगे, इससे हमें पता चलेगा कि चीजें हमें क्लियर हुई या नहीं। ध्यान दीजिएगा, हाथियों के विषय में नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए। यहाँ पर आपका क्या लिखा हुआ है, क्वेश्चन लिखा हुआ है। सबसे पहला जो स्टेटमेंट लिखा हुआ है, आपके जो सवाल हर साल बनते हैं ना, जो कह सकते हैं सालों से बनते आ रहे हैं सवाल, कुछ इसी तरह से बन रहे हैं। तो पहला स्टेटमेंट है कि हाथी बहुत कम आराम करते हैं, यह एक दिन में केवल दो से चार घंटे ही सोते हैं। तो क्या ये स्टेटमेंट सही है? जी हाँ, ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। अभी हमने थोड़ी देर ही पढ़ा है कि जो हाथी होते हैं वो बहुत ही कम आराम करते हैं। ये चौबीस घंटे में मात्र कितना सोते हैं, दो से चार घंटे ही सोते हैं। अगला स्टेटमेंट देखेंगे तो ये स्टेटमेंट तो हमारा सही है। इसमें क्या बोला है, नीचे दिए गए कथनों पर विचार करिए। अभी विचार करना है हमको, ऑप्शन देगा। एक बड़ा हाथी एक दिन में दो सौ किलोग्राम से भी अधिक पत्तियां व झाड़ियां खाता है। क्या ये स्टेटमेंट सही है? नहीं, ये स्टेटमेंट गलत है। अभी हमने पढ़ा था कि एक वयस्क हाथी दिन में सौ किलोग्राम क्या करता है, टहनियां व पत्तियां खाता है। अगर आपसे पूछे कि तीन महीने का बच्चा, जो हाथी का बच्चा होता है, वो कितने किलोग्राम का होता है, तब आप लिखेंगे कि वह कितने किलोग्राम का होता है, तो दो सौ किलोग्राम का होता है। तो यहीं पर कंफ्यूजन होता है। तो ये स्टेटमेंट जो है वो सी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। नहीं, सी नहीं, बी अभी हमने देखा, तो बी हमारा क्या हो गया, गलत हो गया। अगला स्टेटमेंट देखें हम, तो इन्हें पानी और कीचड़ में खेलना बहुत भाता है, इससे इनके शरीर को क्या मिलती है, ठंडकता मिलती है। तो ये बिल्कुल सही है। अभी हमने पढ़ा कि ये गर्मी को बर्दाश्त नहीं कर पाते, इसीलिए क्या होते हैं, दिन भर पानी में रहते हैं, कीचड़ में अपने आप को भिगोए रहते हैं। किसी हाथियों के झुंड में सबसे बुजुर्ग हथनी ही क्या होती है, सभी फैसले लेती है, क्योंकि ये क्या होती है, लीडर होती है। अब क्वेश्चन क्या दिया है यहाँ पर, इन पर हमें सही कथन चुनना है कि सही कथन क्या है, ठीक है, सही स्टेटमेंट को हमें देखना है। तो पहले फिर नोटिस करते हैं यहाँ पर गलत कौन सा था आपका, गलत बी था, बाकी आपका ए भी सही, सी भी सही और डी भी सही। तो देखते हैं आपका ए सी डी किसमें है। ये रहा आपका, यहाँ पर क्या लिखा है, बी लिखा है तो ये गलत हो गया, यहाँ पर भी बी लिखा है तो ये गलत हो गया, ये सही है क्योंकि यहाँ पर बी नहीं लिखा है, यहाँ पर बी लिखा है तो ये भी गलत हो गया। तो इस तरह आपको आंसर क्या लगाना है, टिक करना है। तो सवाल ऐसे ही बनेंगे।
अब हम बात करते हैं शेर की, बाघ की। बाघ जो होता है, बाघ से सवाल आते हैं आपके, चलिए समझते हैं हम। इसके देखने की शक्ति अत्यधिक होती है, ये सभी आपके एनसीईआरटी में लिखा हुआ है, क्योंकि आपके सिलेबस में जो क्वेश्चन बनते हैं कभी-कभी डायरेक्टली एनसीईआरटी से उठा लिया जाता है और सालों से जो आपका एग्जाम का पैटर्न चला आ रहा है वो एनसीईआरटी बेस्ड ही चला आ रहा है। वो बात अलग है कि अब क्या किया जा रहा है, कनेक्शन जोड़ते हुए आपसे सवाल किया जा रहा है। तो बिल्कुल जो दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट एनिमल है वो यही है। इसके बारे में समझेंगे कि इसकी जो देखने की शक्ति होती है वो बहुत अत्यधिक होती है। ये क्या होता है, मनुष्य की अपेक्षा चार गुना अधिक, छह गुना, छह गुना अधिक दूरी तक क्या करता है, रात में भी देख सकता है। याद रखिएगा, अगर आपसे पूछे चार गुना, चार गुना बोले, चूंकि अभी आप लोग पढ़ेंगे पक्षी में, तो चार गुना बोले तो एक आता है बाज, गिद्ध, चील, तब याद रखिएगा वो मनुष्यों से चार गुना अधिक देख पाते हैं। अगर आपसे पूछे छह गुना, तो छह गुना में याद रखिएगा छह गुना हमसे कौन तेज देख पाता है, शेर हमसे छह गुना तेज देख पाता है। ठीक, ध्वनि को सुनने के लिए अपने कान को ये कई दिशाओं में घुमा सकते हैं। हमारा जो कान होता है वो स्थिर होता है, लेकिन जो बाघ का कान होता है वो कई दिशाओं में घूम सकता है। तो ये क्या है, बाघ की विशेषता है। याद रखना है आपको कि बाघ जो है वो मनुष्यों से कितना गुना अधिक दूर तक देख सकता है, हमसे छह गुना अधिक दूरी तक ये देख सकता है। बाघ अपने शिकार का पता मूंछों द्वारा हवा के कंपन से करता है। अगर हम, क्या होता है, हम कभी-कभी हम धोखे से अगर फंस जाते हैं तो अगर हम चुप हैं तब तो ठीक है, लेकिन धोखे से अगर हम कुछ ऐसा कह सकते हैं एक्टिविटी कर रहे हैं जिसके कारण कोई पत्ता हिल रहा है या कुछ भी इस तरह का चीजें हो रहा है, प्लांट्स हिल रहे हैं, तो उससे क्या होगा, इन्हें पता चल जाएगा, क्योंकि ये हवा के कंपन से समझ जाते हैं। तो अधिकतर चांसेस यही होता है कि ये इतने ज्यादा तेज होते हैं, इनकी जो सुनने की क्षमता होती है, देखने की क्षमता इतनी तेज होती है, इतनी तेज होती है कि अगर धोखे से कोई मनुष्य या कोई जीव इनके सामने आ गया तो उनका बचना अपने आप में क्या हो जाता है, नामुमकिन सा हो जाता है। तो यही कारण है कि ये बहुत ज्यादा तेज होते हैं। अगर ये थोड़ा सा भी इनमें एक होता ना कि हाँ नहीं देख सकते या लापरवाह हैं, तो थोड़ा बचने का चांसेस होता है, लेकिन इनसे बचना बहुत मुश्किल होता है। बाघ मूत्र की गंध से दूसरे बाघ को पहचान लेते हैं, ये भी आप लोगों को याद रखना है। ये सभी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन बनते हैं कि जो बाघ होते हैं वो दूसरे बाघ की पहचान कैसे करते हैं, तो यूरिन के द्वारा करते हैं, उनके मूत्र के द्वारा करते हैं। बाघ के गुर्राने की बात करें तो अगर कोई बाघ गुर्राता है तो तीन किलोमीटर से भी क्या होता है, उनकी आवाज को हम सुन सकते हैं। तो ये बाघ में क्या होती है, क्वालिटी होती है, तीन मीटर तक, तीन किलोमीटर तक हम सुन सकते हैं।
बाघ के दोनों आवाज सुनने के लिए अलग-अलग दिशाओं में घूम जाते हैं। दोनों कान, यहाँ पर आवाज की जगह क्या है, दोनों कान। क्या होता है, हमने देखा कि जो बाघ का कान होता है वो आवाज सुनने के लिए क्या होता है, अलग-अलग दिशाओं में घूम जाता है। आवाज कहीं से भी आएगा, लेकिन अगर दोनों दिशा से आ रहा है तो उनका जो कान होगा वो दोनों दिशा में क्या हो सकता है, घूम सकता है। तो ये भी क्षमता क्या होती है, आपके बाघ में होती है। चलिए इस जीव को पढ़ने से पहले एक बार हम लोग फटाफट रिवीजन कर लेते हैं हाथी और बाघ का। तो देखिए हमने हाथी में क्या देखा था, हमने देखा था कि जो हाथी होते हैं उसमें कितने होते हैं, आपकी जो हथनी होती है, पहला पॉइंट हमने देखा था कि जो आपकी हथनी होती है वो क्या होती है, लीडर होती है, बुजुर्ग हथनी। और जो भी बच्चे, हाथी में क्या होता है, हाथी में एक नियम होता है कि अगर कोई हाथी चौदह से पंद्रह वर्ष का हो गया है तो वो क्या करता है, समूह छोड़ देता है। और एक समूह में क्या रहते हैं, बारह से चौदह सदस्य रहते हैं, साथ में क्या रहती है, एक, आ, कुछ बच्चे रहते हैं। ठीक है, ये ध्यान रखना है। और क्या, तो हाथी अपने आप को ठंडा रखने के लिए क्या करती है, कीचड़ में हमेशा रहती है, पानी में हमेशा रहती है। साथ ही हाथी क्या होती है, सबसे बड़ी स्तनधारी जीव है। और क्या हमने देखा है, और हम देख रहे थे कि हाथी जो होती है, एक वयस्क हाथी वो एक दिन में सौ किलोग्राम क्या करती है, पत्तियां और टहनियां खाती है। साथ ही हाथी का जो बच्चा होता है तीन महीने का, वो कितने किलोग्राम का होता है, तो वो दो सौ किलोग्राम का होता है। ये सभी चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब ये क्या, ये कौन सा जीव है, ये आपका स्लॉथ है। स्लॉथ है। स्लॉथ के बारे में पढ़ने से पहले एक बार हम लोग बाघ के बारे में पढ़ेंगे। हमने बाघ को देखा कि बाघ जो होता है उसके देखने की क्षमता जो होती है वो मनुष्यों से क्या होती है, छह गुना अधिक होती है। साथ ही इसके गुर्राने का जो आवाज होता है वो तीन किलोमीटर तक हम सुन सकते हैं। और ये क्या करती है, हवा के कंपन द्वारा, मूछों के द्वारा, उनका जो मूछ होता है वो हवा के कंपन से उस चीजों को क्या करती है, समझ जाती है कि हाँ यहाँ कोई हलचल हो रहा है। तो इस तरह की चीजें, इस तरह की विशेषता हमने क्या देखी, बाघ में देखी। अब बात करते हैं हम स्लॉथ। तो ये जो जीव है आपको जो सामने स्क्रीन पर दिख रहा है, ये जो स्लॉथ होता है ये बहुत ही सुस्त जानवर होता है, ये भालू जैसा दिखता है। साथ ही अगर हम बात करें तो ये पूरे विश्व में केवल मध्य और दक्षिणी अमेरिका के जंगलों में क्या होता है, पाया जाता है। और क्या होती है इसकी विशेषता, इसकी विशेषता ये होती है कि चौबीस घंटे में सत्रह घंटे केवल सोने में लगा देता है और जिस पेड़ में रहता है उसी पेड़ की टहनियां या पत्तियां खाता है, टहनियां नहीं, ये पत्तियां खाता है। साथ ही इतना सुस्त होता है कि अपने पूरे जीवन काल में केवल सात से आठ पेड़ों की पत्तियों को ये खा पाता है। और कितना सुस्त की अगर हम प्रमाण दें, इसके सुस्त की प्रमाण ये है कि ये पेड़ से नीचे उतरता ही नहीं है, केवल अपना मल त्याग करने के लिए ये पेड़ से नीचे उतरता है। साथ ही ये ना चल नहीं पाता है, इसीलिए कोई जीव इसका शिकार ना करे, इसीलिए ये पेड़ पर भी लटका रहता है। और एक कारण ये भी है कि आप देख सकते हैं कि इसके जो नाखून, ये जो पंजे होते हैं ना, उस पे जो नाखून होते हैं बहुत लंबे लंबे होते हैं, तो ये कारण ये भी कि जिसके कारण ये चल नहीं पाते हैं। चलिए अब समझते हैं कुछ पॉइंट्स के द्वारा।
ये दुनिया का सबसे सुस्त जानवर है। पूरी दुनिया में आप जितने भी जानवर देख रहे होंगे उसमें सबसे सुस्त जानवर कौन सा है आपका? स्लॉथ है। तो स्लॉथ भी बहुत इंपॉर्टेंट है, यहाँ से डायरेक्टली आपके सवाल बनते हैं। ये दिन में सत्रह घंटे सोता है। ये पूरे जीवन काल में केवल चालीस वर्षों तक ही जीता है। कितना जीता है? केवल चालीस वर्षों तक ही इसका जीवन काल होता है। और अपने चालीस वर्षों के जीवन काल में क्या करता है? केवल सात से आठ पेड़ों की पत्तियों को खा पाता है। अपने जीवन काल में केवल सात से आठ पेड़ों की ही पत्तियां खा पाता है। यह शुद्ध शाकाहारी जीव होता है, तभी तो ये पत्तियों को खाता है, ये मांसाहारी जीव नहीं होता है। जैसे आपका शेर, बाघ, ये सब आप चीता वगैरह देखते होंगे, बाकी जो आप एनिमल्स देखते होंगे वो क्या होते हैं? सर्वाहारी होते हैं। कुछ आपके मांसाहारी होते हैं जो केवल मांस खाते हैं, कुछ मांस और क्या कह सकते हैं आपका सब्जियां दोनों खाते हैं, सब्जी में आपका पत्तियां वगैरह। तो ये क्या होते हैं? सर्वाहारी होते हैं। कुछ एनिमल्स सर्वाहारी, जैसे आप कुत्ता, बिल्ली, पालतू जो जानवर देखते हैं, कुछ शाकाहारी, चाहे स्लॉथ हो चाहे गाय हो, तो ये सब क्या होते हैं आपके शाकाहारी, और कुछ आपके मांसाहारी भी एनिमल्स होते हैं। यह भालू जैसा दिखता है। जी हाँ, ये भालू जैसा दिखता है। अभी हमने देखा ये पूरी दुनिया में स्लॉथ सिर्फ कहाँ पाया जाता है, तो याद रखिएगा दक्षिण एवं मध्य अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है। यह अपना पूरा जीवन एक ही पेड़ पर उल्टा लटक कर बिता देता है और जिस पेड़ की पत्तियों में रहता है वहीं की पत्तियों को ये खाता है। अगर ये सात से आठ पेड़ों की पत्तियां खा रहा है तो वहीं पर भी रहता है। <coughs> चलिए अब हमने क्या पढ़ा, स्लॉथ के बारे में पढ़ा। अब स्लॉथ से क्या क्वेश्चन बनेगा, अब आपको क्या बोल देगा, विशेषताएं दे देगा और बोलेगा ये किस जीव की विशेषता है। तो आपको बताना है किस पशु में ये सभी विशेषता दिखाई देती हैं। यह भालू जैसा दिखता है परंतु भालू नहीं है। तो ये किसकी बात हो रही है? जी हाँ, यहाँ पर हम लिख लेते हैं स्लॉथ। अभी हमने पढ़ा कि स्लॉथ जो है वो भालू जैसा दिखता है किंतु भालू नहीं होता है। यह दिन के सत्रह घंटे पेड़ों की शाखाओं से उल्टे लटक कर सोते हैं। साथ ही ये जिस, ये बिल्कुल सही हमने देखा था कि ये क्या करता है, चौबीस घंटे में सत्रह घंटे केवल सोता है। यह जिस पेड़ पर रहता है उसी की पत्तियों को खाता है और यह लगभग चालीस वर्षों तक जीता है। तो ये सभी विशेषताएं किसकी है, तो हमने अभी पढ़ा था ये भालू जैसे दिखने वाले जानवर स्लॉथ की है। और ये कहाँ पाया जाता है, तो ये पूरे विश्व में मध्य एवं दक्षिण अमेरिका के जंगलों में पाया जाता है। ये चीज भी आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर ऑप्शन है पांडा, चिंपैंजी, स्लॉथ, पूर्वी बंदर। तो पांडा के बारे में हमने ऐसा नहीं पढ़ा, चिंपैंजी के बारे में भी नहीं पढ़ा, पूर्वी बंदर के बारे में नहीं पढ़ा। तो ये किसकी विशेषता है, स्लॉथ की विशेषता है।
अब बात करते हैं हम सांपों की, चूंकि सांप जो है ये भी यहाँ से भी आपके एनसीईआरटी से सवाल बनते हैं, आपके एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है। अब सांप की हम बात करें तो आप सभी सांप से अवगत होंगे। हमारे भारत में नाग देवता, इनको पूजा जाता है, सांपों को पूजा जाता है। हमारे भारत देश में ये बहुत ही सम्मान की दृष्टि से देखा जाता है। ऐसे कुछ लोग होते हैं, अपवाद हर जगह होते हैं, जो इनके साथ बुरा व्यवहार करते हैं। साथ ही इसको एक व्यापार का रूप बना लिए हैं, तो ये सभी चीजें सही नहीं है। तो अगर हम सांप की बात करें तो सांप से भी आपके सवाल बनते हैं। किस तरह के सवाल बनते हैं? तो भारत में कुल कितने जहरीले सांप पाए जाते हैं? तो याद रखिएगा, अगर हम भारत में जहरीले सांपों की बात करें तो यहाँ चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं। नाग, जिसे हम कोबरा कहते हैं, करैत, जिसे हम कॉमन स्नैक कहते हैं, और अगला आपका क्या है? अगला है आपका दुबोइया, जिसे हम क्या कहते हैं, रसल्स वाइपर कहते हैं, साथ ही अफाई। तो ये सभी क्या है आपके भारत में पाए जाने वाले जहरीले सांप हैं। लेकिन साथ ही सांप से, क्योंकि सांप की बात हो रही है तो एक चीज मैं आपको बताना चाहूंगी, सांप के नाम पर जो व्यापार किया जाता है ये बहुत गलत है। क्योंकि आप पढ़ रहे हैं तो एक चीज ध्यान दीजिएगा, हम लोग क्या करते हैं, सांपों को एक कह सकते हैं, आप लोग देखते होंगे टोकनी जैसा आता है, उसमें सांपों को रखा जाता है और घर घर जाकर नाग देवता या देवता कहकर हम क्या करते हैं, उन्हें दूध देते हैं। नाग जो होते हैं, जो सांप होते हैं, दूध पीते हैं, जबकि ये गलत होता है। होता क्या है, उनके साथ जो सपेरे लोग होते हैं वो सांप को कई दिनों तक प्यासा रखते हैं, बहुत प्यासा रखते हैं, कुछ भी उनको पीने के लिए नहीं देते, इतने जालिम हो जाते हैं। चूंकि, चूंकि सांप जो, सांप के लिए जो दूध होता है वो जहर के समान होता है। कभी आप देख, पढ़ कर देखिएगा तो जहर के समान होता है, लेकिन मजबूरी वश चूंकि वो उन्हें क्या किया जाता है, कई महीने तक प्यासा रखा जाता है, तो उनके सामने जब दूध रखा जाता है इसलिए वो दूध को पी लेते हैं। वास्तव में सांपों के लिए दूध जहर है। तो ये सब गलत बातें हैं और अपने व्यापार को चलाने के लिए इनका क्या किया जा रहा है, फायदा उठाया जा रहा है। सांप के काटने की दवा, यहाँ से सवाल बनता है कि सांप जब काटता है तो क्या करते हैं हम, इसकी दवा किससे बनाते हैं, सीरम से बनाते हैं। साथ ही सांप के दो खोखले दांत होते हैं। सवाल ऐसे ही बार आया था कि सांप के कितने दांत होते हैं, ऐसे स्टेटमेंट में पूछ देते हैं कि सांप के चार खोखले दांत होते हैं। तो नहीं, याद रखिएगा कि सांप के सामने, सामने जो होता है उनके दो खोखले दांत होते हैं और यहीं से वो क्या करता है, जहर को छोड़ता है। सांप के दांत नुकीले होते हैं परंतु वो भोजन को कभी नहीं चबाता। आप लोग देखे होंगे, आप जितने भी सांप देखते होंगे वो क्या करते हैं, भोजन को निगल जाते हैं। तो भले उनके दांत होते हैं पर वो भोजन को कभी नहीं चबाते, वो निगल जाते हैं। अजगर इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल है कि वो निगल जाता है।
सांपों के संदर्भ में सही कथन को आपको चुनना है। अब सही कथन क्या है? हमारे देश में केवल चार प्रकार के जहरीले सांप पाए जाते हैं। जी हाँ, अभी हमने पढ़ा है, आपके एनसीईआरटी बुक में दिया हुआ है। नाग जो होता है, कोबरा जहरीले सांपों का एक प्रकार है, अभी हमने पढ़ा था। जहरीले सांप के चार खोखले दांत होते हैं। देखिए मैंने अभी बताया है कि जो आपके सांप होते हैं उनके दो खोखले दांत होते हैं, ना कि चार। तो ये बिल्कुल गलत बात है कि चार खोखले दांत होते हैं, तो दो खोखले दांत होते हैं। जब सांप किसी व्यक्ति को काटता है तो जहर इन खोखले दांतों से उसके शरीर में चला जाता है, क्योंकि ये क्या करते हैं, अपने नुकीली दांतों के कारण ही जहर को बाहर उगलते हैं। और क्या किया जाता है, जो सपेरे लोग होते हैं सांप को ये दांत को ही काट देते हैं। तभी तो जब हम सांप को पकड़ते हैं वो और हम लोग को नहीं काटता है, क्यों? क्योंकि उनके जहर को ही निकाल लिया जाता है और जहर ही उनका जीवन का आधार होता है। लेकिन अपना व्यापार चलाने के लिए, उनको पालने के लिए क्या करते हैं, ये जो सपेरे होते हैं उनके दांत को ही तोड़ देते हैं, निकाल देते हैं। तो ये सब ठीक नहीं है। चलिए, सांप के काटने की दवाई सांप के जहर से ही बनती है, जिसे हम क्या कहते हैं, सीरम कहते हैं, अभी हमने देखा है, तो याद रखना है आपको। तो हमसे क्या पूछा है, सही कथन पूछा है, तो सही कथन तो आपका तीनों है, ए भी सही है, बी भी सही है, डी भी सही है, लेकिन सी आपका क्या है, गलत है। क्योंकि सांप के जो दांत होते हैं वो दो खोखले दांत होते हैं, तो ए हमारा आंसर क्या होगा, ए होगा, बी होगा और डी सही होगा। सी यहाँ पर क्या है, गलत है। तो चलिए देखते हैं यहाँ पर ऑप्शन में कहाँ है। यहाँ पर सी बी ए, तो सी तो गलत था तो सी को नहीं करेंगे। ये बिल्कुल सही है क्योंकि यहाँ पर सी नहीं लिखा है, यहाँ पर सी लिखा है तो गलत, यहाँ पर भी सी लिखा है तो गलत। तो अगर समय की कमी हो तो हमको आंसर भी एज इट इज ऐसे ही चेक करना है, जिससे हमारा समय का बचत हो। क्योंकि आप इस साल चूंकि ऑफलाइन आपका एग्जाम हुआ है तो समय और कम हो जाता है, सिग्नेचर करते हैं हम लोग, वो सबमिट करते हैं तो बहुत टाइम हो जाता है, पंद्रह बीस मिनट हमारा ऐसे ही चला जाता है। तो हमें ऐसे ही समय का ध्यान रखना है। चलिए एक और क्वेश्चन है आप लोगों के लिए सांप से संबंधित। निम्नलिखित में से भारत में मिलने वाला कौन सा सांप जहरीला नहीं होता है? तो दुबोइया रसल वाइपर, ये तो हमने पढ़ा है कि जहरीला सांप है। अफाई, इसे भी हमने देखा है, सल्की वाइपर, क्रकच, सल्की वाइपर भी कहते हैं इसे। और करैत, इसे भी हमने देखा है कि ये क्या होता है, जहरीला सांप होता है। लेकिन यहाँ पर जो अगला है वो भारतीय सैल अजगर पाइथन, ये आपका जहरीला नहीं होता है। ये सभी क्या होते हैं आपके, जहरीले होते हैं, लेकिन चौथा जो है वो आपका जहरीला नहीं होता है।
सांप के जहरीले दांतों को क्या कहा जाता है, ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। डायरेक्ट आपसे एग्जामिनर सवाल कर सकता है कि ठीक है, आपने दांत देखा कि सांप के दो सामने के जो दांत होते हैं वहीं से वो क्या करता है, जहर उगलता है। ठीक है, तो सांप के जो जहरीले दांतों को जहर उगलता है तो क्या कहते हैं, सल्क नहीं कहते, ये सब नहीं कहते, विषदंत कहते हैं। नाम से ही हो रहा है विषदंत। विषदंत का मतलब क्या होता है, ऐसा दंत जिसमें क्या हो, विष हो, जहर हो। तो अगर उनके विष दंत को निकाल दिया जाता है तो बहुत कमजोर पड़ जाते हैं। तो यही होता है, यही कारण है कि जो सपेरे लोग होते हैं वो इजिली सांप को दिखा लेते हैं। चलिए अगला है गिलहरी। इनका दांत से सवाल आता है, इन, ये क्या होते हैं, इनके दांत हमेशा बढ़ते रहते हैं, इसलिए ये चीजों को कुतरते रहते हैं। चलिए इनके बारे में हम पढ़ेंगे। अगर हम बात करें गिलहरी की, तो गिलहरी अपने आगे के पैरों को हाथों की तरह क्या करती है, इस्तेमाल करती है। कैसे देखिए, आपका ये जो गिलहरी का आगे का जो पैर है, दो चार पैर होता है, लेकिन गिलहरी क्या करती है, अपने आगे के जो दो पैर होते हैं उसे ही क्या करती है, हाथों की तरह इस्तेमाल करती है। तो ये हो गया क्लियर। भोजन भी आगे के पंजों से ही पकड़कर खाती है। निश्चित रूप से अगर गिलहरी का जो सामने का जो दो पैर है अगर वो हाथ बन जाए तो खाना भी वो किससे खाएगी, उसी पैर से खाएगी, क्योंकि उसका जो पैर है वो हाथ बन चुका है। एक गिलहरी का जीवन काल पांच से दस साल का होता है। इसके पहले हम क्या पढ़ रहे थे, स्लॉथ पढ़ रहे थे। स्लॉथ का जो जीवन काल होता है वो कितना होता है, चालीस वर्षों का होता है। पूरी दुनिया में गिलहरी की दो सौ पचास से ज्यादा प्रजातियां क्या हो जाती हैं, पाई जाती हैं। अगर हम भारत में बात करें तो भारत में इसकी केवल कितनी प्रजाति मिलती है, तो इसकी केवल दो प्रजाति मिलती है। गिलहरी के दांत हमेशा क्या होते हैं, बढ़ते रहते हैं। यही कारण है कि वो चीजों को कुतरते रहते हैं। अगर वो ना कुतरे तो उनका दांत इतना बढ़ जाएगा कि शायद हम कल्पना भी नहीं कर सकते। यही कारण है कि गिलहरी हमेशा अपने कुछ ना कुछ कुतरते ही रहते हैं। गिलहरी के बच्चे, गिलहरी के अलावा ऐसा कौन सा जीव है जो अपना दांत कुतरता रहता है, चीजों को कुतरता रहता है, जिससे हम लोग बचते रहते हैं, जो हर घर में दिखता है, तो वो है आपका चूहा। चूहा भी क्या करता है, चीजों को कुतरता रहता है और हम लोग चूहों से डरते हैं, चूहों मार दवाई भी आता है इसके कारण। तो गिलहरी जो होते हैं, गिलहरी के बच्चे जो होते हैं जन्म के समय अंधे होते हैं। याद रखिएगा, ऐसा कौन सा जीव है जिसके बच्चे जन्म के समय अंधे होते हैं, लेकिन कुछ समय बाद उनके आंखों की रोशनी क्या हो जाती है, आ जाती है, वो सामान्य हो जाते हैं। गिलहरी की पूंछ उसकी लंबाई के बराबर होती है। जिसका गिलहरी का जितना हाइट होगा उतना ही हाइट क्या होगा, उसके पूंछ का होगा। तो ये सभी विशेषताएं किसकी थी, ये गिलहरी की थी।
अब हम बात करते हैं अगला जो जीव है वो है रेशम का कीट। रेशम का कीट, अभी हम जितने भी एनिमल्स देखे हैं ना वो सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। डायरेक्टली सवाल कभी-कभी पूछ लिया जाता है, लेकिन अब क्या हो रहा है, एग्जामिनर जान रहे हैं कि बच्चे जो हो रहे हैं बहुत अलर्ट हो गए हैं, एनसीईआरटी पूरा रट ले रहे हैं, पूरा समझ ले रहे हैं। तो अब क्या कर रहे हैं एग्जामिनर, उसी उसी सवाल को घुमा घुमा कर कहीं से भी रिलेट करते हुए वो पूछ रहे हैं। तो यही तैयारी को, इसी रणनीति को ध्यान में हमें रखते हुए क्या करना है, तैयार करना है। चलिए बात करते हैं रेशम कीट की। तो रेशम कीट की हम बात करें तो भारत में इसकी खोज किसने की है, एक वैज्ञानिक है लेप्रो, इन्होंने क्या किया है, सन 1905 में किया। इस वैज्ञानिक के द्वारा इसकी खोज नई दिल्ली में स्थित पूसा संस्था में हुई थी। याद रखना है, अगर हम रेशम कीट की खोज की बात करें तो 1905 में किया गया था। कब? आपके 1905 में पूसा संस्था में। तो ये ध्यान रखना है। और ये पूसा संस्था कहाँ है आपके? दिल्ली में स्थित है। क्योंकि एक नया पॉइंट है, आपको ये पॉइंट नहीं मिलेगा देखने को। तो रेशम की कीट की खोज आप लोगों को किसने की, ये वैज्ञानिक का नाम याद रखना है। साथ ही कौन सा सन में हुआ है ये भी ध्यान रखना है। और दिल्ली में स्थित कौन सा संस्था है, तो पूसा है, जहां पर इसका क्या किया गया है, खोज किया गया था। रेशम कीट की अगर हम बात करें तो रेशम कीट, ये वाला जो आप स्टेटमेंट देख रहे हैं डायरेक्टली एग्जाम में CTET में पूछा गया था कि ऐसा कौन सा जीव है जो अपनी मादा को कई किलोमीटर दूर से पहचान लेता है। तो मैक्सिमम लोगों ने क्या किया था, चींटी को टिक किया था, जबकि ऐसा नहीं होता है। जो रेशम कीट होती है वो कई किलोमीटर दूर से पहचान लेती है, चींटी जो होती कुछ दूरी पर पहचान लेती है और इन लोग भी एक गंध छोड़ते हैं। बात करें भैंस, भैंस से भी एक सवाल है, तो भैंस की पीठ पर, यहाँ पर क्योंकि आपके एग्जाम में पूछा जाता है तो ये आपको ध्यान रखना है, भैंस की पीठ पर प्रायः बगुला, आप पक्षी का जब एक टॉपिक पढ़ेंगे तो उस पर भी बगुला देखेंगे, तो भैंस की पीठ पर प्रायः बगुला आपका जो पक्षी बैठा दिखाई देता है, ऐसा इसलिए होता है क्योंकि बगुला, ये लोग अगर आपसे पूछा जाए, अब ये सवाल ना पूछ के आपसे क्या बोल देगा, सहजीविता का एग्जाम्पल पूछ देगा। तो ये साथ में क्या कर रहे हैं लोग, जीवन यापन कर रहे हैं, एक दूसरे की जरूरतों को पूरा कर रहे हैं। कैसे कर रहे हैं, तो क्या करता है बगुला भैंस की पीठ पर बैठता है, जो भी कीट मिलते हैं उसे वो खाता है। इससे क्या हो रहा है, भैंस को जो प्रॉब्लम होती है, जो खुजली होती है, उससे वो दूर होता है। तो यही है, ये एक कह सकते हैं सहजीवी का एक अच्छा एग्जाम्पल है, क्योंकि बगुला भैंस की पीठ पर परजीवी का कीट खाता है। बिल्कुल, ये बिल्कुल सही है। दूसरा ऑप्शन भी देखते हैं, घास में पाए जाने वाले कीट खाता है, तो घास में अगर पाए जाने वाले कीटों को खाता तो ये भैंस की पीठ पर क्यों बैठता? भैंस की पीठ पर बैठकर गाना <laughs> पसंद करता है? नहीं, ये गाना गाना पसंद नहीं करता है। उड़ने के बाद थोड़ा आराम करता है, तो आराम तो वो कहीं पर भी कर सकता है। तो याद रखिएगा कि जो बगुला होता है वो भैंस की पीठ पर क्यों बैठता है, तो वो भैंस की पीठ पर इसलिए बैठता है ताकि वो भैंस की पीठ पर पाए जाने वाले परजीवी कीट को खा सके।
ये आप इमेज देख सकते हैं, ये जो आपको व्हाइट व्हाइट हल्का हल्का दिख रहा है, ये सभी क्या है, कीट है। तो इन्हीं कीट को क्या करता है, बगुला खाता है। इससे बगुला का पेट भरता है और भैंस का जो पीठ होता है वो साफ होता है, जो उसे नुकसान पहुंचाते हैं। तो हमने एनिमल्स का कंप्लीट टॉपिक देखा। कल हम मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। आज के लिए इतना ही। आपके जितने भी हमने एनिमल्स के टॉपिक देखे हैं वो सभी एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। रिवीजन करते चले, ये मत सोचिए कि आपके एग्जाम को अभी बहुत टाइम है, छह महीने बाकी हैं, पांच महीने बाकी हैं, नहीं, वो समय कब निकलता है पता नहीं चलता है, क्योंकि अब सी टेट का एग्जाम भी बहुत टफ होने लगा है। तो आपको भी ध्यान से इन सभी चीजों को पढ़ना है और आगे बढ़ना है। Thank you, कल मिलेंगे हम नेक्स्ट टॉपिक के साथ।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम कोको।